तो सभी दोस्तों को पहले तो नमस्कार। इस वीडियो में बताने वाला हूँ गांधी संस्कार परीक्षा 2019 प्रश्नोत्तरी भाग फाइव। ठीक है, इस वीडियो में आपको 20 प्रश्न ऐसे बता बताऊंगा जो 120 में से 120 अंक ला सकते हैं आपकी गांधी संस्कार परीक्षा में, और आप स्कूटी पा सकते हैं, लैपटॉप पा सकते हैं और साइकिल भी पा सकते हैं। इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। इस वैसे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको ऐसे क्वेश्चन लगेंगे कि एकदम सिंपल है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन गांधी संस्कार परीक्षा 2019 में पूछे जाएंगे। और इस वीडियो में आपको एक और फैक्ट बताऊंगा जो आप सुनकर हो जाओगे एकदम खुशामंद और आप सोचोगे कि आपका अब तो मेरा नंबर पक्का लग ही जाएगा। ठीक है, एक और नियम में संशोधन हुआ गांधी संस्कार परीक्षा 2019 में, एक और नया नियम आ गया है, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, और एक कल से एक प्रश्नोत्तरी जो आएगी वो अलग तरीके से आएगी और उसमें एक और सरप्राइज होगा, वो भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। कुल मिलाकर ये वीडियो आपके लिए बहुत ही होने वाली यूजफुल, नॉलेजेबल और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को देखिए एंड तक और मुझे अभी से इंस्टाग्राम पर फॉलो कर दीजिए। आज शाम मैं चार बजे लाइव में आकर गांधी जी के बारे में ऐसे ऐसे क्वेश्चन लाऊंगा कि आप क्या आप कोई आपको आप में से कोई एक भी वो प्रश्न नहीं बता सकते, क्योंकि वो आश्चर्यचकित प्रश्न होंगे, उनकी उनकी लाइफ स्टाइल से जुड़े ऐसे क्वेश्चन होंगे। मैं खुद आपको बुक भी बताऊंगा। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा आज चार बजे लाइव में होगा इंस्टाग्राम पर, तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर दीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में, और I am youtuber07 लिखकर भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल को प्रेस करना, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो बढ़ते हैं बिना किसी देर के प्रश्नोत्तरी भाग फाइव की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो ये रहा आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी ने किस आंदोलन को चौरी चौरा कांड के बाद वापस ले लिया था? ठीक है, ऐसा कौन सा आंदोलन था जिसको फिर चौरा चौरी कांड के बाद जो है वापस लिया गया था? वो कौन सा आंदोलन था? वो था असहयोग आंदोलन, जिसके द्वारा उन्होंने जो है वापस ले लिया। ठीक है, ये जो है एकदम सही राइट ऑप्शन इसका है। दूसरा जो है वो है 1939 में पहली बार गांधी जी ने अपनी नियंत्रित समूह संघर्ष की विशिष्ट विधि का प्रयोग किस भारतीय रियासत में किया? उन्होंने इस कार्य के लिए अपने किस घनिष्ठ सहयोगी को सत्याग्रह की बागडोर सौंपी? एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाएंगे। जयपुर में जमनालाल बजाज, और ऐसे यदि आपको नाम नहीं याद रहे तो जयपुर में जमनालाल बजाज ने जो है वो क्या किया था, उस प्रजामंडल की स्थापना भी जमनालाल बजाज ने की थी जयपुर में, तो याद रखना है उन्होंने बागडोर सौंपी उनको। तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस सिद्धांत या युक्ति के माध्यम से आर्थिक असमानता को दूर करने का प्रयास किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मशीनों को समाप्त करना, मशीनीकरण जो है उसको समाप्त करना इनका जो एक सिद्धांत जो है मेन रहा है। फोर क्वेश्चन है, किसी किसी समय महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके पर उनसे अलग होकर एक आमूल परिवर्तनशाली आंदोलन जिसका नाम आत्मसम्मान आंदोलन था वो चलाने वाले कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुन लेना। इसका सी ऑप्शन सही है, ई वी रामस्वामी नायकर। तो ये थे इनके सही ऑप्शन इसका ये है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ऐसे लग रहे होंगे ये क्वेश्चन नहीं आ सकते, बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाएगा और ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, फाइव ऑप्शन है, फाइव क्वेश्चन है। गुजरात में साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी ने किस वर्ष में की थी? ठीक है, तो कौन सा वर्ष था? तो है 1916 में, सभी को पता होगा, सिंपल क्वेश्चन है। गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? तो आप सभी को पता होना चाहिए, ये है रोलेट आंदोलन के संबंधित। ठीक है, महात्मा गांधी किसकी कृतियों से कृतियों से अत्यधिक प्रभावित हुए? महात्मा गांधी ने किसकी कृतियों से प्रभावित हुए हैं? तो ये हुए हैं लेनिन की कृतियों से, जैसा कि मैंने शायद एक प्रश्नोत्तरी में बताया भी था। आठवां क्वेश्चन है, गांधी जी किन किसकी रचनाओं से प्रभावित थे? यानी किसकी रचनाओं से प्रभावित थे? बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और ये है थॉमस हॉब्स की रचनाओं से क्या थे? प्रभावित थे। नौवां क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने अपनी सत्याग्रह की क्रियाविधि सबसे पहले कहाँ प्रयुक्त की थी? सबसे पहले कहाँ प्रयुक्त की थी? चंपारण में, आप सभी को पता होगा, कोई बताने की जरूरत नहीं है। गांधी जी ने से दक्षिण अफ्रीका से मिलने के लिए निम्नलिखित में से कौन गया था? कौन गया था गांधी जी से? तो आपको सभी को पता ही होगा, गोपाल कृष्ण गोखले गए थे। ठीक है, अब इसके साथ एक फर्स्ट सुपर क्वेश्चन ला रहा हूं मैं इसके साथ। वर्धा आश्रम कहाँ स्थित है? आप सभी को पता हो तो मुझे कमेंट करके भी बता देना, मैं इसमें तो बताऊंगा आपको। वर्धा आश्रम कहाँ स्थित है? वर्धा जो आश्रम है वो कहाँ स्थित है? तो ये है महाराष्ट्र में स्थित है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, ग्यारहवां क्वेश्चन से करेगी या मरेगा गांधी जी ने राष्ट्र को यह मित अंतर किस जन आंदोलन के अवसर पर दिया था? तो ये जो दिया था वो भारत छोड़ो आंदोलन के अंतर्गत दिया था। और प्लस सुपर क्वेश्चन ला रहा हूं मैं, गांधी जी ने सुभाष चंद्र बोस को क्या कहा था, क्या नाम से पुकारा था? तो क्या कहा था? देशभक्त। क्या कहा था गांधी जी ने सुभाष चंद्र बोस को क्या कहा था? देशभक्त। ठीक है, याद रखना है। बारहवां क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन का किसने नारा किसने दिया? महात्मा गांधी ने किया। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपको इसका प्लस सुपर क्वेश्चन लाता हूं। टैगोर को गुरुदेव का नाम किसने दिया? टैगोर को गुरुदेव का नाम किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने दिया था। तेरहवां क्वेश्चन है, करो या मारो प्रसिद्ध मरो प्रसिद्ध नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने। सिंपल क्वेश्चन है, इसलिए प्लस मैं सुपर क्वेश्चन ला रहा हूं। गांधी जी ने पोस्ट टेडेड, कौन सा याद रखना है, पोस्ट टेडेड टेडेड से किसे कहा था, किस मिशन को कहा था? तो क्या था? क्रिप्स मिशन 1942 को कहा था, 1942 में आया था। इसलिए सोलह, गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता का है? आपको पता ही होगा, भगवत गीता को, कोई न्यू नहीं है। अब निम्न में से किस समाचार पत्र का संपादन गांधी जी ने किया था? कौन सा वो समाचार पत्र था? तो उसका जो है गांधी जी ने किया था बी, बी ऑप्शन सही है, उसका गुजरात टाइम्स जो उनका उन्होंने किया था। गांधी जी द्वारा सन उन्नीस सौ तैंतीस तक संपादित समाचार पत्र का क्या नाम है? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है आर्य। ठीक है, आर्य। कौन यंग इंडिया और हरिजन संपादक था? महात्मा गांधी। गांधी जी द्वारा सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा? ये तो कोई बताने की जरूरत नहीं है, रविंद्रनाथ टैगोर ने। उन्नीसवां क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का क्या नाम है? ये है डी ऑप्शन सही है, अफ्रीका न्यूज, अफ्रीकन न्यूज।
बीसवां क्वेश्चन सही है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना महात्मा गांधी से संबंधित नहीं है? कौन सी रचना नहीं है? द होली फैमिली. ये किसकी है? ये है कार्ल मार्क्स की। किसकी है? कार्ल मार्क्स की। अब आपको जो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ और सुपर, उसके साथ ही मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें भी बताऊंगा। महात्मा गांधी के चार बच्चों का नाम बताना है आपको, कमेंट करके जरूर बताना है। और चार का यदि नहीं पता हो तो तीन का तो बता ही लेना, क्योंकि मैंने जैसा कि कल के वीडियो में बताया भी तो और नहीं देखी है तो सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में जितनी भी प्रश्नोत्तरी बनाई गई है उसकी, ठीक है। अब मैं आपको इंपॉर्टेंट बातें बता रहा हूँ। तो जैसा कि आपको पता ही होगा, जो 19 दिसंबर को होने वाली है, इसका एग्जाम होने वाला है 19 दिसंबर को। कब होने वाला है? 19 दिसंबर 2019 को इसका होने वाला है गांधी संस्कार परीक्षा का जो है क्या होने वाला है, एग्जाम होने वाला। और 19 दिसंबर 2019 को क्या दिवस है? स्वराज दिवस के उपलक्ष्य में ये जो एग्जाम होगा। देखो मैं आपको बता दूं, जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 60 बहुवैकल्पिक जो क्वेश्चंस हो गए, जैसा कि मैंने आज सुबह वीडियो बताई थी, नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। 60 प्रश्न आएंगे और ऐसे प्रश्न आएंगे जो सबसे सिंपल हो गए और आपको जो है ऐसे प्रश्न जो लेटेस्ट हो गए, रिसेंटली जो है उनके द्वारा जो हो गए, जैसे स्वच्छता अभियान के बारे में महात्मा गांधी ने किस कब का ने कब कौन, ऐसे मतलब ऐसे क्या कब ऐसे कोई आएंगे, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो गए, ठीक है। मार्किंग भी कोई माइनस मार्किंग नहीं है कि आपको घबराने वाली बात है, आप जो भी है आसानी से आपको पेपर पूरा करना है। अब मैं जो तैयारी करवा रहा हूं तो मैंने आज सब सर्कुलेशन किया, जो 20-20 प्रश्न रोज से करा रहा हूं, तो इससे आपकी गड्डी पार पड़ने वाली नहीं है। नाइनटीन नहीं, नहीं, उन्नीस दिसंबर तक आपकी तैयारी नहीं हो जाएगी, ये मैं आपको बता रहा हूं। तो अभी मैं कल से जो शुरू कर रहा हूं, कल मैं ऑब्जेक्टिव प्रश्न नहीं ला के मैं कैसे प्रश्न ला रहा हूं, कैसे प्रश्न ला रहा हूँ, ऐसे ही प्रश्न ला रहा हूँ। जैसे मैंने ये बता, गांधी जी ने किस आंदोलन को चौरी चौरा कांड के बाद वापस ले लिया, मैं ऑप्शन नहीं बताऊंगा, सीधा उत्तर बताऊंगा और उत्तर भी बताऊंगा लेकिन विस्तार से बताऊंगा। कैसे उल्लेख, जैसे आपको कोई याद रहे, ठीक है, विस्तार से बताऊंगा, एकदम उल्लेख करके बताऊंगा। तो ये जो मैं कल पहल कर, पहल करना च, च, चलाने वाला हूँ, तो मैं कल जो क्वेश्चन लाऊंगा वो पचास क्वेश्चन हो सकते हैं। कितने? और पचास पचास क्वेश्चन करके इन दस दिनों में यदि आप काउंटेबल करें तो कितने हो जाते हैं, पचास पचास करके आपको 500 क्वेश्चंस, ठीक है ना। तो 500 क्वेश्चंस में से मैं आपको गारंटी के साथ बोल देता हूँ, आप मजाक मत समझिएगा, गारंटी के साथ बोल देता हूँ, पचास पाँच सौ क्वेश्चंस में से, ठीक है ना, 200 क्वेश्चंस तो ऐसे इंपॉर्टेंट हो गए और उसमें से 60 प्रश्न में से मेरे जो क्वेश्चंस आएंगे वो मैं आपको बता दूं, आप पूरी कंप्लीट देखते हैं तो सारे क्वेश्चंस मेरे मैं जो तैयारी कराऊंगा उसमें से आएंगे। तो ये बड़ी खुशखबरी है। और एक और नियम मैं जो बता रहा था, ये नियम है कि अब की बार जो गांधी संस्कार परीक्षा होगी उसमें जो नियम है वो एकदम फुरू है, मतलब ये है कि प्रश्न जो है वो सरल बनाए जाएंगे और प्रश्न बताए बनाए कैसे जाएंगे, लेटेस्ट प्रश्न बना बताए जाएंगे, ठीक है। उसकी मैं तैयारी आपको करवा लूंगा। तो कल से ऑब्जेक्टिव प्रश्न ना आकर कैसे आएंगे, ऐसे ही एक वन वन वर्ड वाले आएंगे, मैं आपको बहुत अच्छी से तैयारी कराऊंगा। और नाइनटी उन्नीस दिसंबर तक आपको कंप्लीट मेरी वीडियो देखनी है और आप चैनल को पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना है। और आज मैं विस्तार से चार बजे जो लाइव में आऊँगा इंस्टाग्राम पर, और इंस्टाग्राम पर लाइव में आकर जो मैं आपको बहुत ही अच्छे अच्छे संकेत जो है मैं क्वेश्चंस बताने वाला हूँ, तो मुझे अभी से फॉलो कर दीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। थैंक्स.
मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के क्वेश्चन में डाउट है, एड संपूर्ण जरूर देखना है।
अगर आपके भी किसी मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के क्वेश्चन में डाउट है, आप जाइए आठ चार छः चार सौ चार सौ के व्हाट्सअप नंबर पर और उस क्वेश्चन का फोटो क्लिक करके क्रॉप करके आपको भेज देना है और तुरंत ही आपको इसका आंसर मिल जाएगा और वीडियो सोल्यूशन के साथ। और आप डाउटनट के ऐप के माध्यम से भी क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक जेईई मेंस की तैयारी आसानी से कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में।